आप कुर्सियां नहीं भर पा रहे, आप समय चाहते थे, जो भी चाहते थे कि कुर्सियां भर जाएं, नहीं भर पाए, तो आप इस तरह से हल्की राजनीति पर उतर आएंगे, अच्छी बात है। और आप उस राज्य का, उस पंजाबियत का अपमान कर रहे हैं। अरे जितने तिरंगे आपने और आपकी पार्टी ने और संघ ने जिंदगी में नहीं फहराए होंगे, उतने तिरंगे हमारे पंजाब के सपूतों की लाश पर लपेटे जाते हैं। शर्म आनी चाहिए आपको उस पंजाब का अपमान करने। कि किसान कुछ मांगों को लेकर दुखी हैं, व्यथित हैं, परेशान हैं। तथ्य यह भी है कि आपके गृह राज्य मंत्री टेनी साहब आज भी आपके गृह राज्य मंत्री बने हुए हैं। तीन दिन हो गए हैं चार्जशीट में उनके पुत्र का नाम आए हुए, आपने एक्शन नहीं लिया। तथ्य यह भी है कि 700 मृत किसान मुआवजे के लिए उनके परिवार आज भी प्रतीक्षारत हैं, आपने एक्शन नहीं लिया, एमएसपी पे कमेटी नहीं बनी। ये तमाम तथ्य आपके सामने हैं। तो विरोध होता है राजनीति में, लोकतंत्र में विरोध का सामना किसने नहीं किया। लेकिन आप पूरी एक कौम को, पूरे एक प्रदेश को, पूरे एक पंजाबियत को, पूरी संस्कृति को बदनाम कर देंगे। मैं कुछ और उदाहरण आपके सामने रखना चाहता हूं तारीखों के साथ। 22 सितंबर 2017, बड़ा ध्यान से सुनिएगा। लंका गेट नामक इलाका है वाराणसी में, प्रधानमंत्री की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। प्रधानमंत्री जी अपने लोकसभा क्षेत्र के दौरे पर थे। 22 सितंबर 2017 लंका गेट पर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की कुछ छात्राएं, 500 के लगभग छात्राएं, यौन उत्पीड़न के खिलाफ प्रदर्शन करने आ गईं। प्रधानमंत्री जी को वहीं से गुजरना था। पुलिस के आला अधिकारी गए, मनाने की चेष्टा की, वो नहीं हटी। वो नारेबाजी कर रही थी, वो अपना विरोध व्यक्त कर रही थी, उनका अधिकार था, लोकतांत्रिक अधिकार था। क्या आपने सुना कि प्रधानमंत्री वाराणसी एयरपोर्ट पर जाते हुए मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के नाम पे यह संदेश दिए कि थैंक यू आदित्यनाथ जी, मैं जिंदा वाराणसी एयरपोर्ट पे लौट आया हूं? सुना आपने? उदाहरण नंबर दो, 15 सितंबर 2018 स्वच्छता श्रमदान के कार्यक्रम में प्रधानमंत्री का काफिला पहाड़गंज जाते हुए दिल्ली की ट्रैफिक जाम में फंस गया। बीजेपी के Twitter हैंडल पे तारीफ की गई कि देखिए कितना आम आदमी के तरह प्रधानमंत्री जी भी रुके हुए लाल बत्ती पर या ट्रैफिक जाम में। क्या आपने सुना कि संदेश दिया हो अरविंद केजरीवाल को कि अरविंद जी थैंक यू, मैं सकुशल सात लोक कल्याण मार्ग पर जिंदा लौट आया हूं? नहीं सुना।
मैं आपको एक उदाहरण और देता हूं। मेजेंटा लाइन, गौतम बुद्ध नगर, तारीख थी 25 दिसंबर 2017, उसके उद्घाटन पे प्रधानमंत्री जी जा रहे थे। वहां कहीं रास्ता भटक गए, कुछ मिनटों का विलंब हुआ, एक छोटा अधिकारी पुलिस का सस्पेंड हुआ। क्या आपने सुना कि आदित्यनाथ जी धन्यवाद, थैंक यू, मैं जिंदा लौट आया हूं? ये शब्द शोभा देते हैं प्रधानमंत्री को। तो जहां जहां आपके अपनों की सरकार है या आपकी अपनी सरकार है, वहां आपकी जान को कोई खतरा नहीं है। वहां आप बर्दाश्त कर लेते हो ट्रैफिक जाम में फंसना और अपनी तारीफ और करवा लेते हो। जो अपना आपका लोकसभा क्षेत्र है वहां प्रदर्शन आपके खिलाफ हो रहा था, आपने तब नहीं कहा आपकी जान को खतरा है। पंजाब से आपको क्या नफरत है? एक उदाहरण और देता हूं यह साबित करने के लिए कि आपको पंजाब से कुछ दिक्कत है। 2017 का गुजरात का चुनाव, यह देश नहीं भूलेगा कि देश के एक भूतपूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, देश के पूर्व सेनाध्यक्ष दीपक कपूर, जनरल दीपक कपूर, देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के विरुद्ध गुजरात के चुनाव प्रचार में प्रधानमंत्री ने क्या कहा था कि पाकिस्तान के साथ मिलकर मेरे खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ, देश के पूर्व सेनाध्यक्ष के खिलाफ। उसके बाद अरुण जेटली साहब अब हमारे बीच नहीं रहे हैं, उन्होंने लोकसभा में, राज्यसभा में खड़े होकर संसद में माफी मांगी, खेद व्यक्त किया प्रधानमंत्री की इस बदजुबानी पर। आप चुनाव जहां हो रहा है, आप किस स्तर पर उतरकर राजनीति करना चाहते हैं, हमें इस बात का जवाब दीजिए। जहां आपको देश की छवि की चिंता नहीं है, देश की संस्थानों की छवि की चिंता नहीं है। अरे प्रधानमंत्री आप भारतीय जनता पार्टी के नहीं हैं, हम सबके प्रधानमंत्री हैं। आपकी जान की कीमत इस देश का बच्चा बच्चा जानता है, और आप उस राज्य का, उस पंजाबियत का अपमान कर रहे हैं। अरे जितने तिरंगे आपने और आपकी पार्टी ने और संघ ने जिंदगी में नहीं फहराए होंगे, उतने तिरंगे हमारे पंजाब के सपूतों की लाश पर लपेटे जाते हैं। शर्म आनी चाहिए आपको उस पंजाब का अपमान करने। वो जवान हो, वो किसान हो, उसने इस देश का नाम रोशन किया है पंजाब ने। और मैं तीन करोड़ पंजाबियों की तरफ से नहीं बोल रहा हूं, मैं पूरे विश्व के पंजाबियों की तरफ से बोल रहा हूं कि आज हमारा सर प्रधानमंत्री जी ने झुका दिया। इस तरह का अपमान करेंगे आप हमारे राज्यों का, इस तरह का अपमान करेंगे हमारे महत्वपूर्ण राज्य की संस्कृति का, जिसका पूरे विश्व में बोलबाला है। क्यों? क्योंकि आपकी रैली में भीड़ नहीं आई, क्योंकि किसान आपसे नाराज हैं।
उन्नीस सौ बयासी में इंदिरा जी प्रधानमंत्री थी, उत्तर प्रदेश गई, रास्ते में उनका काफिला बेरोजगार नौजवानों ने रोका। मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी जी थे, रुकी, ज्ञापन लिया, उनको गवर्नर हाउस में बुलाया, उनसे चर्चा की और खुशी-खुशी वो चले गए। अस्सी के ही दशक में मैं उदयपुर में था, पढ़ता था, राजीव गांधी आए थे, गांधी ग्राउंड में भाषण दे रहे थे। अचानक सभा स्थल में छात्रों ने नारेबाजी शुरू कर दी उनके खिलाफ। उन्होंने वहीं माइक से उनसे संवाद शुरू कर दिया। फिर सर्किट हाउस में उनको बुलाया, उनसे बात की। अरे अपने ही देश के हैं ये प्रदर्शनकारी। अगर चलिए आप नहीं मिलना चाहते, आपको आपत्ति है प्रदर्शनकारियों से मिलने में, आपकी इच्छा, हम आपको उसमें नहीं बोलना चाहते, आप अपना शैली है आपकी, नहीं आप विश्वास रखते लोकतंत्र में, मान लेते हैं। आप पंद्रह मिनट तो देंगे स्थानीय पुलिस को रास्ता साफ करने में। आपको नहीं मालूम था कि पूरे प्रदेश में बड़ी मुश्किल से किसानों को हटाया जा रहा था, मनाया जा रहा था मुख्यमंत्री द्वारा। क्या चाहते थे आप? उन पर गोली चला देते? आपने तो कीलें बिछा दी थी ना यहां सड़कों पर। क्या चाहते थे आप? आप नहीं मिलना चाहते थे, मत मिलिए, पंद्रह मिनट दे देते, साफ हो जाता, चले जाते। तीसरी चॉइस थी आपके पास कि आप कोई और रास्ता ले लेते। आपने क्या चुना? पूरे पंजाब को, पूरी पंजाबियत को, सबको बदनाम करना, अरे मेरे खिलाफ साजिश हो गई, अरे मेरे खिलाफ साजिश हो गई। शर्म आनी चाहिए इस तरह की भाषा बोलते हुए। एक एक पंजाबी अपनी जान पर खेल के रक्षा कर सकता है अपने प्रधानमंत्री की, वो किसी पार्टी का हो प्रधानमंत्री, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बड़ा दुख होता है कि आज इस तरह का विवाद देश का प्रधानमंत्री पैदा कर रहा हो, सिर्फ इसलिए कुर्सी की लड़ाई है, वो खाली कुर्सी की लड़ाई हो या जिस कुर्सी पर वो बैठे हैं उसकी लड़ाई हो, हमें उसमें कोई मतलब नहीं। आप कुर्सियां नहीं भर पा रहे, आप समय चाहते थे, जो भी चाहते थे कि कुर्सियां भर जाएं, नहीं भर पाए, तो आप इस तरह से हल्की राजनीति पर उतर आएंगे, ये अच्छी बात नहीं।